आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे लैपटॉप हो या कंप्यूटर कैसे चलाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं लैपटॉप या कंप्यूटर तो खरीद लेते हैं लेकिन उसको चलाने नहीं आता है। तो इस वीडियोज को देखने के बाद दोस्तों लैपटॉप हो या कंप्यूटर उसको बहुत आसान तरीका से आप चलाना सीख जाएंगे। दोस्तों बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो घबराते हैं कि कहीं कंप्यूटर चलाने वक्त उनको नहीं कुछ आता है तो कहीं उल्टा या पुल्टा कुछ अदर चीज़ नहीं हो जाए। तो दोस्तों इसे घबराने की बात नहीं है, हम आपको एकदम शुरू से एकदम शुरू से चलाना सिखाएंगे कि कैसे कंप्यूटर या लैपटॉप को चलाया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप के लेफ्ट कॉर्नर में सबसे ऊपर टॉप में एक बटन होती है, पावर बटन, जिसको आपको एक बार प्रेस करना है, जिससे कंप्यूटर हो या लैपटॉप ओपन हो जाएगी। दोस्तों अगर कंप्यूटर आपके पास है तो उसमें एक सीपीयू में पावर बटन होता है, जैसे आप बिजली देंगे वहाँ से इलेक्ट्रिक, तो पावर बटन के एक बार प्रेस करेंगे तो सीपीयू चलने लगेगी। तो दोस्तों जैसे ही आपका लैपटॉप ओपन करेंगे तो आपको डेस्कटॉप कुछ इस तरह से दिखाई देगी। दोस्तों इसको डेस्कटॉप बोला जाता है। जो ये तीर आपको व्हाइट कलर की दिखाई दे रही है दोस्तों, जिसको देखिए हम मूव कर रहे हैं माउस से, इसको पॉइंटर बोला जाता है। ये पॉइंटर को आप जहाँ ले जाना चाहते हैं वो पॉइंटर वहाँ पे जाएगा ये डेस्कटॉप पे। दोस्तों ये छोटे-छोटे जो डेस्कटॉप पर इमेज दिखाई दे रही है इसको हम आइकन बोलते हैं। आइकन में आप प्रोग्राम भी रख सकता है, कोई फाइल फोल्डर भी आप रख सकते हैं, उसको हम आइकन बोलेंगे। दोस्तों इसके नीचे इसको हम टास्क बार बोलेंगे, जिससे हम किसी भी प्रोग्राम को खोल सकते हैं। ये टास्क बार में इसको राइट साइड बोला जाता है, जहाँ पर देखिए मेरा पॉइंटर है, यहाँ पे डेट एंड टाइम दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डेट भी है और टाइम भी है। यहाँ पे बैटरी है, बैटरी देखिए 79% दिखाई दे रहा है। यहाँ पे माइक वाला दिखाई दे रहा है जो अभी हम लगाए हुए हैं। यहाँ से आप नेट को कनेक्ट कर सकते हैं। इस सिस्टम ट्रे है दोस्तों, यहाँ से इसके नोटिफिकेशन बहुत सारे जो भी कनेक्ट आपको दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए रेन आपको दिखाई दे रहा है, इतना डिग्री सेल्सियस है। इसके बाद दोस्तों नोटिफिकेशन अगर देखना आपको है तो इसके राइट साइड में ही यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बहुत सारे सेटिंग आ जाएंगे। देखिए यहाँ से देखिए अलार्म है, इसको आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। यहाँ से लोकेशन है, लोकेशन आप ऑन कर सकते हैं। बैटरी सर्वे है, मतलब दोस्तों अगर आपके लैपटॉप में बैटरी कम हो गई है तो यहाँ से इसको ऑन आप कर सकते हैं। यहाँ से किसी मोबाइल या किसी अदर चीज़ से आप यहाँ से ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से नाइट मोड कर सकते हैं। यहाँ से ऑल सेटिंग है। मतलब दोस्तों जितने सारे जिस तरह से मोबाइल में आपको दिखाई देता है उसी तरह से देखिए इस सिस्टम में भी आपको बहुत सारे सेटिंग आपको दिखाई दे रही है। यहाँ से आप इसका यूज कर सकते हैं। यहाँ से देखिए लाइट है दोस्तों, यहाँ से ब्राइटनेस आप कम भी कर सकते हैं और ब्राइटनेस यहाँ से आप बढ़ा भी सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों नोटिफिकेशन। देखिए ऊपर में जो भी नोटिफिकेशन आपकी आएगा दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगी, जहाँ पे नो न्यू नोटिफिकेशन लिखा हुआ है। यहाँ से आप इसको क्लियर भी कर सकते हैं, क्लियर का मैसेज भी यहाँ पे आएगा, यहाँ से आप इसको हटा सकते हैं। तो अगर कोई भी आपको आइकन यहाँ से खोलना है दोस्तों तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। जैसे हम ए न्यू फोल्डर है, यहाँ से न्यू फोल्डर को हम यहाँ पे लाते हैं।
और इसको अगर ओपन करना चाहते हैं तो इसको हम डबल क्लिक करके यहाँ पे ओपन आप कर सकते हैं। जैसे देखिए डबल क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाएगा। इसमें देखिए दोस्तों मेरा कुछ वीडियो बना हुआ है। यहाँ पे आपको जो भी इस फोल्डर में या फाइल है इसमें हम जैसे खोलेंगे तो जो भी रखा हुआ रहेगा आप इसमें बहुत आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों अगर ये खुल जाता है तो इसको बंद करने के लिए देखिए सबसे राइट साइड जो है टॉप में यहाँ पर तीन बटन दिखाई दे रहा है। पहला का नाम है देखिए क्लोज, यहाँ पे जैसे ही ले जाएंगे पॉइंटर तो यहाँ पे लिखिएगा क्लोज बटन है, यहाँ पर रिस्टोर डाउन है, यहाँ पर मिनिमाइज है। इसको कहने का मतलब है दोस्तों मिनिमाइज अगर करेंगे तो प्रोग्राम जो है ओपन ही रहेगा, लेकिन ये टास्क बार में आकर छुप जाएगा। तो जैसे टास्क बार में छुपा कहाँ दोस्तों, देखिए यहाँ पे छुपा हुआ, इस पर फिर से क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाएगी। अगर इसको रिस्टोर डाउन करेंगे दोस्तों तो क्या होगा, पूरे डेस्कटॉप पर आपको ये दिखाई देने लगेगी। आप इसको पकड़कर जिधर भी चाहें उधर आप इसको मूव कर सकते हैं। दोस्तों मूव तभी होगा इसके सबसे टॉप वाले में हम पॉइंटर को ले जाकर क्लिक करेंगे, माउस की लेफ्ट बटन को क्लिक करके प्रेस करके रखेंगे और इसको हम डायरेक्ट करेंगे तो इधर उधर मूव होगा। और दोस्तों सबसे लास्ट बटन जो होता है दोस्तों, अगर इसको बंद करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये बंद हो जाएगी। तो ये होता है दोस्तों इसका यूज। नेक्स्ट यूज हम बताते हैं दोस्तों कि अगर इस तरह से फाइल या फोल्डर आपको बनाना तो कैसे बनाएंगे। तो फोल्डर बनाए दोस्तों राइट क्लिक करेंगे, माउस में बटन होते हैं दोस्तों, एक लेफ्ट होता है, एक राइट होता है, एक स्क्रॉल बटन होता है। दोस्तों राइट क्लिक करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है माउस के बटन पे। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे एक है ऑप्शन न्यू, न्यू पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक फोल्डर है, फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो आपको सामने ये फोल्डर आ जाएगी। आप चाहें तो इसका नाम, जैसे हम इसका नाम चेंज करके हम अपना नाम टाइप यहाँ पर कर देते हैं राम। इसके बाद बाहर क्लिक करेंगे तो ये फोल्डर जो अभी बन गया है ये राम नाम से बन गया है दोस्तों। इसको जैसे ही ओपन करेंगे तो देखिए जैसे क्लिक करेंगे डबल क्लिक, जैसे आइकन रहेगा दोस्तों तो आपको डबल ही क्लिक करना है। और इसमें आपको देखिए भी कुछ नहीं, तो यहाँ पे लिख दिया है दिस फोल्डर इज एम्प्टी, मतलब इस फोल्डर अभी खाली है, इसमें कुछ भी नहीं है। अगर दोस्तों मान के लिए कि इसमें आप कुछ रखना चाहते हैं तो जैसे इसको ओपन करेंगे तो ओपन आपको देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगी। ओपन जब भी करेंगे तो इस तरह से दोस्तों आपको बीच वाला से रिस्टोर डाउन करना ताकि डेस्कटॉप पर इस तरह से आपको दिखाई दे। और जो भी आपको करना है लाना, जैसे हमको इसको लाना, इसको क्लिक करके ला कर इसमें क्या करेंगे छोड़ देंगे। तो इसमें छोड़ेंगे दोस्तों तो ये जो था फाइल था उठकर इसमें चला है कि वाउचर क्या है इसमें आ गया। आप इसको कट कर देंगे तो देखिए दोस्तों वो वाले तो है लेकिन इसमें फोल्डर में चला गया है। इस पर क्लिक करके डबल इसको खोल सकते हैं। इसको बाहर लाना दोस्तों, फिर इस पर क्लिक करेंगे और बाहर इस तरह से ले आएंगे तो क्या हुआ, उससे निकल के बाहर आ जाएगी। अगर दोस्तों एक तरीका और है कि इसको आप राइट क्लिक करेंगे, जिसको इसमें रखना चाहते हैं इस फाइल में राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा इस तरह से पॉपअप खुल जाएगा। यहाँ से आपको क्या करना है कि कट करना है। देखिए दोस्तों, कट का मतलब है दोस्तों ये पूरे हट कर इसमें चले जाएगी। अगर कॉपी करके लाएंगे दोस्तों तो वहाँ पर भी रहेगी, डेस्कटॉप पर भी और इस फाइल में चलाएगी। तो हम एक एक करके दोनों दिखा देते हैं दोस्तों। पहले कट करते हैं, कट करेंगे, इसके बाद इसमें आएंगे, राइट क्लिक करेंगे, इसके बाद क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए इसमें चले आया। तो क्या हो गया कि यहाँ से उठ कर यहाँ पे चलाया, मतलब यहाँ पे नहीं है। चलिए इसको ड्रैग करके हम बाहर ला कर रख देते हैं। फिर से इस पर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद अब कॉपी करेंगे, कॉपी पर क्लिक करेंगे। कॉपी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, पेस्ट करेंगे, क्योंकि लाना इसमें है तो इसी में हम राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट करेंगे तो क्या हुआ देखिए, वो तो आया वाउचर क्या है, फाइल आई, लेकिन इसकी कॉपी होकर आई, मतलब डेस्कटॉप पर भी है और यहाँ पर भी है। तो कट कहने का मतलब हुआ दोस्तों कि कट मतलब हट कर वहाँ से आएगा, पूरे उठ कर चला आएगा, कॉपी मतलब उसके डुप्लीकेट होकर आएगा, ये होता है दोस्तों। चलिए आप फाइल बनाना सीख गए दोस्तों। अगर इस तरह से फाइल पहले से अगर बनी हुई है तो इसको नाम कैसे चेंज करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए राम है, अगर राम को हम चाहते हैं कि दूसरी मतलब कि कोई दूसरा नाम देने के लिए, तो जैसे इस पर देखिए हम डबल क्लिक करते हैं तो ये ओपन हो जाती है, तो इसका नाम चेंज होगा नहीं। तो उसको लिए क्या करना है दोस्तों, आपको कीबोर्ड पर एफ टू प्रेस करना है। एफ टू मतलब फंक्शन की जो उसको बोला जाता है एफ टू। पहले क्या करेंगे, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। देखिए सेलेक्ट करेंगे तो चारों साइड इसके एक बॉर्डर की तरह बन गई लाइन। तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड पर एफ टू प्रेस करेंगे। जैसे ही एफ टू प्रेस करेंगे तो इस तरह से सिलेक्शन आ जाएगा और इसको यहाँ से हटाकर आप जो भी देना चाहते हैं, जैसे डी एस आई हम देना चाहते हैं तो डी एस आई दे दिए और बाहर क्लिक करेंगे तो देखिए ई डी एस आई नाम से हो गया। तो इस तरह से दोस्तों आप कोई भी फाइल या फोल्डर आप बना सकते हैं और बनाने के बाद इसको आप बहुत आसानी से इसके नाम भी चेंज कर सकते हैं। खोलने के लिए दोस्तों डबल क्लिक करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये ओपन हो जाएगी। तो ये तो हो गया दोस्तों फाइल या फोल्डर बनाने के काम। चलिए हम नेक्स्ट बताते हैं कि कोई भी प्रोग्राम इसमें कैसे खोलेंगे। खोलने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे जाना होगा, टास्क बार में ही एक बटन होती है सबसे लेफ्ट साइड कॉर्नर में, स्टार्ट बटन जिसको बोला जाता है। जैसे ही स्टार्ट बटन पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो देखिए बहुत सारे ये प्रोग्राम खुल जाएगी। जैसे यहाँ पे देखिए इस तरह से मेन्यू की तरह आएगी, इस तरह से। अगर दोस्तों इस तरह से अगर आ रही तो मतलब इसमें हम कह सकते हैं कि मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम है दोस्तों ये मतलब कि विंडो टेन है। विंडो टेन है तो इस तरह से देखिए आ रहा है। अगर दोस्तों विंडो सेवन रहे या विंडो एट रहे या विंडो इलेवन रहे तो सबका दोस्तों रहेगा प्रोग्राम एक ही, लेकिन थोड़ा सा फंक्शन जो होता है दोस्तों अलग-अलग रहेगा। विंडो सेवन में करेंगे तो एक मेन्यू की तरह खुलेगा, उसके नीचे ऑल प्रोग्राम रहेगी, वहाँ पे क्लिक करके ये सारे प्रोग्राम आप देख सकते हैं।
लेकिन दोस्तों विंडो टेन है तो इसमें देखिए सही प्रोग्राम एक ही साथ दिखा रहा है। जैसे इसमें हमको खोलना है पेंट, एक बात की मतलब हमको चाहते हैं कि इसमें हमको एक पेंट प्रोग्राम होता है, पेंट को हमको खोलना है। तो इसमें क्या करेंगे, हम सर्च करेंगे, देखेंगे पेंट कहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जाते हैं, देखते हैं पेंट हमको यहाँ पे कहीं पर भी दिखाई नहीं दिखा। देखिए पी से है तो पेंट यहाँ पे थ्री डी है, लेकिन ये पेंट नहीं है, तो ये पेंट यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा। तो सबसे सिंपल आपको क्या करना है कि नीचे में देखिए टास्क बार में ही स्टार बटन के बगल में ही एक बॉक्स है, इसमें आपको पेंट लिख देना कीबोर्ड से। कीबोर्ड से क्या करेंगे, पेंट लिख देंगे, P A I N T. जैसे ही पेंट लिखेंगे तो देखिए पेंट आपके सामने आ जाएगी। इस पर एक बार क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये पेंट आपके डेस्कटॉप पे ओपन हो जाएगी। देखिए पेंट ओपन होगी, बीच वाले से जिसको बोला जाता है मैक्सिमाइज रिस्टोर डाउन बटन, उस पर क्लिक करेंगे पूरे डेस्कटॉप पर सेट हो जाएगी। आप इसमें दोस्तों इस प्रोग्राम में आप जो चाहें वो बना सकते हैं। जैसे हमको स्टार बनाना है इस तरह से आप बना सकते हैं। जो भी आपको काम करना है वो काम इसमें बहुत आसान तरीका से कर सकते हैं। जो काम आपको अच्छी लगे इसमें करना आता है तो कर सकते हैं, अगर नहीं करना आता दोस्तों तो इस पर पहले से वीडियो बनी हुई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन हम इसका लिंक दे देंगे। उस वीडियो देखने के बाद आप बहुत आसानी से पेंट में आप काम कर सकते हैं। तो चलिए इसको क्लोज करने के लिए दोस्तों कॉर्नर में जाएंगे, यहाँ पे क्लोज बटन है, इस पर क्लिक करेंगे, पेंट क्या हो जाएगी, पूछेगा कि इसमें आपको जो बनाए हैं या स्टार एक एरो बनाए उसको सेव करना चाहते हैं या नहीं, तो हम सेव करना नहीं चाहते हैं तो डाउन सेव करेंगे। अगर सेव करना चाहते हैं तो सेव पे क्लिक करेंगे, हम सेव नहीं करना चाहते हैं तो डाउन सेव कर देंगे। तो ये तो हो गई दोस्तों पेंट खोलने के लिए। अगर आपको कुछ और खोलना है दोस्तों तो इसमें देखिए क्लिक करेंगे स्टार्ट बटन पर ही, जो सारे चीज़ खोलना आपको, जो भी प्रोग्राम खोलना है इसी में जाएंगे, उसको खोज के आपको ढूंढ के जहाँ भी है उस पर एक बार क्लिक करेंगे, खुल जाएगा। अगर दोस्तों पेंट यहाँ से नहीं आता है तो आपको पेंट देखिए एक जगह से और हम खोल के दिखाते हैं कि पेंट कहाँ पे है। विंडो एक्सेसरीज में आपको जाना है, देखिए यहाँ पे है विंडो एक्सेसरीज, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए पेंट यहाँ पे है, पेंट पे आपको एक बार क्लिक करेंगे तो पेंट खुल जाएगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों कि हम ms word कैसे खोलेंगे, जिसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बोला जाता है, जिसमें आप कुछ भी टाइप करते हैं, लेटर टाइप करना है या लेटर बनाना है या रिज्यूम बनाना है, जो बहुत सारे लेटर मतलब डॉक्यूमेंट से संबंधित कुछ बनाना है तो उसको कैसे खोलेंगे। तो उसको खोलेंगे दोस्तों फिर से आपको क्या बताए हैं कि स्टार्ट बटन पे जाना है, यहाँ से देखना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कहाँ है। अगर नहीं यहाँ से मिलता है दोस्तों सबसे आसान तरीका यहाँ पर क्या करें, खोज लेंगे, सर्च कर देंगे लिख के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो हमको यहाँ पे देखते हैं लिखा हुआ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखना है कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड कहाँ पे, देखिए लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2007, मतलब 2007 का हम चला रहे हैं, 2007 का है। अगर किसी में 2010 भी रह सकता है, 13 भी रह सकता है, 19 भी रह सकता है, जो भी आपके पास है दोस्तों उस पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये क्या हो जाएगी, ms word open होने के लिए रेडी है। दोस्तों कुछ टाइम तो लेगा ही, आपको अकबकाना नहीं है, घबराना नहीं है, कुछ टाइम लेगा। क्लिक करने के बाद और ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगी।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ओपन हो गई है। आप यहाँ पे जो भी आप टाइप करना चाहते हैं वो बहुत आसानी से टाइप कुछ भी कर सकते हैं। आपको लेटर बनाना है तो लेटर आप यहाँ पे टाइप करके लिख सकते हैं। अगर कुछ अदर चीज़ बनाना है तो वो भी आप यहाँ पे टाइप करके लिख सकते हैं। तो दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ भी आपको टाइप करना है, लिखना है या सुधारना है, वो सारे काम ms word में आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस पर भी हमने पहले से कुछ वीडियो बना के रखे हुए हैं, इसको आप देखना चाहते हैं तो इसको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप बहुत आसानी से इसको देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको हम बंद कर लेते हैं। तो दोस्तों एक इसका शॉर्टकट तरीका भी होता है दोस्तों खोलने का, वो भी हम आपको दिखाते हैं कि कैसे खुलता है। तो दोस्तों आपको जिस तरह से स्टार्ट का एक बटन दिखाई दे रहा है लोगो, उसी तरह से आपको कीबोर्ड पर एक बना हुआ होगा लोगो, जिसको हम विंडो बोलेंगे। विंडो और प्लस आर एक साथ आपको प्रेस करेंगे दोस्तों तो ये रन कमांड खुलेगी। रन कमांड को देखिए हम यहाँ पे लाते हैं और इसमें जो प्रोग्राम आपको खोलना उस प्रोग्राम का शॉर्ट नाम लिखेंगे। पूरे नाम आपको नहीं लिखना है दोस्तों, शॉर्ट नाम लिखेंगे। जैसे हम ms paint खोलना चाहते हैं तो एम एस और पेंट लिख देंगे, P A I N T. M S paint हम देखिए एक साथ लिख दिए दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना, ओके पे क्लिक करेंगे तो ms paint ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आप स्टार्ट बटन के अंदर जाकर भी क्या करेंगे, पेंट आप खोल सकते हैं, यहाँ से सर्च करके भी आप खोल सकते हैं और कीबोर्ड पर विंडो प्लस आर बटन दबाकर यहाँ पे शॉर्ट नाम लिखकर भी इसको आप क्या करेंगे, खोल सकते हैं। दोस्तों इस तरह से बहुत आसान तरीका से आप कोई भी प्रोग्राम को खोल सकते हैं। तो दोस्तों प्रोग्राम तो खोलना आप सीख गए कि कोई प्रोग्राम को बहुत आसान तरीका से आप खोल सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने कंप्यूटर में सॉन्ग या वीडियो या कुछ अदर चीज़ देखना चाहते हैं या सुनना चाहते हैं तो उसको कैसे सुनेंगे? तो दोस्तों उसको खोलने के लिए आपको डेस्कटॉप पर भी एक दिस कंप्यूटर लिखा हुआ है, इसको देखिए यहाँ पे दिस पीसी लिखा हुआ है। अगर विंडो टेन है तो दिस पीसी लिखा हुआ रहेगा दोस्तों, अगर विंडो सेवन है तो यहाँ पे माई कंप्यूटर लिखा हुआ रहेगा। इस पर आपको क्या करना, डबल बार क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी दोस्तों। यहाँ से ओपन होने के बाद देखिए यहाँ में बहुत सारे मतलब बना हुआ दोस्तों, इसमें इस तरह से जो बना हुआ है ड्राइव है, जैसे विंडो सी है, न्यू विंडो ई है, यहाँ न्यू विंडो एफ है। दोस्तों इसको नाम कुछ अलग-अलग रख सकते हैं इसमें, लेकिन विंडो सी में दोस्तों आपको कभी नहीं जाना है। क्यों नहीं जाना है दोस्तों? कि विंडो सी में जो होता है दोस्तों, ये कंप्यूटर के जितने सारे प्रोग्राम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है या प्रोग्राम है, इस सारे फाइल इसके अंदर रहते हैं दोस्तों। इसमें इसलिए नहीं जाते हैं कि इसमें बहुत सारे फाइल रहते हैं। अगर कोई भी फाइल आपको डिलीट होगी बाय मिस्टेक तो दोस्तों क्या होता है कि प्रोग्राम खोलने में या चलाने में बहुत ही दिक्कत होगी। तो दोस्तों आपको विंडो सी से कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, इसमें आपको नहीं जानी है। आपको जो भी प्रोग्राम रखना है, गाना, सॉन्ग या वीडियो, तो आप ये अदर ड्राइव में आप रख सकते हैं, लेकिन इसमें आपको कुछ रखना भी नहीं है। आना है तो इसको खोल के इसमें कोई भी छेड़खानी करनी है।
दोस्तों आपको इसमें जाने के बाद देखिए जो चीज़ आप रखे हुए हैं दोस्तों यहाँ पे आप रख सकते हैं। यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसमें देखिए मैं बहुत सारे फोल्डर बना के रखे हुए हैं। इसमें अगर दोस्तों आपको फोल्डर बनाना है तो कैसे बनाएंगे दोस्तों, इसमें ही बनाने के लिए बहुत ही सिंपल बताना है, बताए हैं। इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जाना है न्यू वाले में। न्यू वाले में जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या है, इस पर क्लिक करके जाएंगे न्यू फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो देखिए नया बन गया। और इसको नाम चेंज करने के लिए तो आप जानते ही दोस्तों, अभी तुरंत बताए हैं। इसमें राम लिखेंगे, अब बाहर कहीं क्लिक करेंगे, देखिए ये नाम से पहले से लगता बना हुआ है दोस्तों। हाँ, तो हम कोई और नाम देते हैं। देखिए इस पर राम नाम देने का सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड पर एफ टू प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम one two three four five six रख दिए। चलिए यह नाम रख दिए। आप यहाँ नंबर भी दे सकते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया। आप खोल कर इस पर जो भी रखना है दोस्तों आप बहुत आसानी से कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं, ये तो बताया हुआ है आपको। तो यहाँ से भी आप बना सकते हैं। अगर दोस्तों कुछ ओपन करके आपको देखना है जिसमें उसमें क्लिक करेंगे तो देखिए मेरा यहाँ इमेज है, तो आप इमेज को आप डबल क्लिक करके पूरे ओपन कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ से इमेज आप देख सकते हैं दोस्तों, देखिए दिखाई दे रहा है। यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं, यहाँ से क्लोज करके हटा देते हैं। पूरे को आप क्लोज करना है तो यहाँ से क्लिक करेंगे, यहाँ से बैक आ सकते हैं। इसमें बहुत सारे अगर पिक्चर देखना चाहते हैं तो पिक्चर में जाएंगे, क्लिक करेंगे तो पिक्चर से आपने जो भी रखे हैं वो सारे चीज़ इसमें आप रख सकते हैं। यहाँ से download जो भी इंटरनेट से करेंगे दोस्तों तो सारे डॉक्यूमेंट इसमें आएगी। आप download करके यहाँ से इसको आप खोल सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। मैजिक बनाना दोस्तों तो मैजिक में लेटर जाएंगे तो मैजिक जिसमें रखे हुए हैं यहाँ मैजिक सॉन्ग आ जाएगी, इसमें आप बजा सकते हैं। तो ये सारे दोस्तों अलग अलग फाइल फोल्डर है, इस पर आप अलग अलग क्लिक करके उसमें आप जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं। नेक्स्ट बताते हैं दोस्तों, अगर दोस्तों इस फाइल को हमने डिलीट कर दिए, अगर बाय मिस्टेक आपसे को गलती से डिलीट हो गई तो वो फिर कैसे वापस आएगी। तो दोस्तों चलिए हम इसको डिलीट ही कर देते हैं। डिलीट करने के लिए क्या करें दोस्तों, इसको राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है डिलीट, डिलीट पर क्लिक कर देंगे तो क्या हो जाएगी, डिलीट हो जाएगी। आप तो दोस्तों यहाँ से डिलीट हो गई तो आप घबरा जाते हैं क्योंकि फाइल तो हमसे डिलीट हो गई, अब वो आएगी कहाँ से। तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है, आपको डिलीट हो गई तो यहाँ पे देखिए एक रिसाइकिल बिन लिखा हुआ है, रिसाइकिल बिन। इसमें क्या करना है, आपको डबल बार क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों तो जो फाइल आपने डिलीट की है सबसे ऊपर देखिए आ गया DSI। इसको क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। राइट क्लिक करेंगे माउस में और इसको क्या करना है, रिस्टोर पे क्लिक करेंगे। रिस्टोर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों वो फाइल जहाँ से डिलीट हुई है वहीं पे वापस चले जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्लोज करते हैं, देखते हैं आया क्या नहीं। देखिए दोस्तों ये फाइल अभी डिलीट हमने की थी, फिर से देखिए वापस आ गया। तो दोस्तों आपको घबराने की कोई बात नहीं है, अगर डिलीट हो गई तो उसको वापस आप ला सकते हैं रिसाइकिल बिन से।
इतना बात तो हो गई दोस्तों। चलिए आप दिखाते दोस्तों कि डेस्कटॉप पे हम ये वॉलपेपर कैसे चेंज करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर चाहते हैं कि अपना खुद का इमेज लगावें तो कैसे लगाएंगे, तो राइट क्लिक करेंगे दोस्तों और सबसे लास्ट पे आना है। देखिए यहाँ पे क्या है, डिस्प्ले सेटिंग। देखते हैं पहले डिस्प्ले सेटिंग में क्या होती है दोस्तों। डिस्प्ले सेटिंग में डिस्प्ले से रिलेटेड आ, मतलब आ गया है ऑप्शन। यहाँ से आप ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं, जो कि हमने बताए हैं कि सेटिंग से जाके भी आप कम कर सकते हैं। यहाँ साउंड से रिलेटेड काम आपको आ जाएगा। तो साउंड से देखिए यहाँ से आगे साउंड, तो साउंड से यहाँ से आप रिलेटेड काम कर सकते हैं। पावर स्लीपिंग से आ गया। तो दोस्तों इस साउंड से रिलेटेड आ गया है, मतलब सेटिंग से। हम चले जाते हैं वॉलपेपर, तो यहाँ जाएंगे सबसे लास्ट में पर्सनलाइज है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऑप्शन आ जाएगी चेंज करने का वॉलपेपर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आ गया लिखा हुआ बैकग्राउंड, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ पिक्चर। यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे पिक्चर पे, और यहाँ से सॉलिड कलर ले सकते हैं, स्लाइड शो ले सकते हैं, जो भी आप लेना चाहते हैं। अगर पिक्चर देखिए बहुत सारे पिक्चर यहाँ पे है, हम क्लिक कर दें अगर ये पिक्चर के देखिए तो आपको डेस्कटॉप पर ये पिक्चर क्या हो जाएगी, सेट हो जाएगी। चलिए यहाँ पे कहते हैं, देखिए मेरे पिक्चर क्या हो गई, डेस्कटॉप पे सेट होगी। पहले वाले पिक्चर जो था हट गई। दोस्तों कैसे बदलना, सबसे पहले आपको क्या करना, खाली जगह पे डेस्कटॉप पे माउस से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद पर्सनलाइज में जाएंगे, इसमें क्लिक करने के बाद डिस्प्ले सेटिंग में आ जाएंगे। और यहाँ से दोस्तों अगर खुद का पिक्चर लगाना चाहते हैं, अगर आप ब्राउज में क्लिक करेंगे दोस्तों तो इसके अंदर चले जाएंगे, पिक्चर वाले फाइल पे जंप कर जाएंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ब्राउज वाले पे, और नहीं तो आपको पिक्चर जो लेना है यहाँ पे क्लिक करेंगे वो उसमें आपको डिस्प्ले पे सेट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे आ गया दोस्तों, हमने ब्राउज पे सिलेक्ट किए, क्लिक किए थे तो। और यहाँ से जो भी आपको पिक्चर लगता है कि हम ये पिक्चर लें, जैसे हमने चाहते हैं कि ये पिक्चर ले लेते हैं, चलिए हम ये वाले लेते हैं, क्लिक किए और यहाँ से चूज पिक्चर कर दिए। जैसे ही चूज करेंगे दोस्तों आप इसमें सेट हो जाएगी। और यहाँ से देखिए क्लोज करेंगे तो आपको कुछ डिस्प्ले में इस तरह से दिखाई देने लगी। तो दोस्तों अगर खुद लेना चाहते हैं तो खुद अपना पिक्चर चूज करेंगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। अगर हटाना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ से फिर से आप चेंज करें, जो चाहे आप दोस्तों डिस्प्ले के साथ आप सेटिंग कर सकते हैं, जो भी पिक्चर आप चाहते हैं। यहाँ से चलिए हम एक सिंपल सा लेते हैं, पहले जो था दोस्तों वहीं से ले लेते हैं। तो दोस्तों आपने सीखे किसी भी फाइल फोल्डर को बनाना सीख गए, उसके नाम चेंज करना सीख गए, उसके नाम बदलना जान गए, वॉलपेपर के आप पिक्चर सेट करना सीख गए, जो भी फाइल या फोल्डर है उसको आप डिलीट करके वापस लाना सीख गए, कोई प्रोग्राम को आप खोलना सीख गए, प्रोग्राम में ब्राइटनेस को बढ़ाना या घटाना सीख गए। तो ये सारे चीज़ है दोस्तों आपको डेली का काम आता है।
दोस्तों आप चलिए हम ये पॉपअप के बारे में बताते हैं आपको कि पॉपअप कैसे काम करता है। जैसे दोस्तों सबसे पहला है, इस पॉपअप में राइट क्लिक करेंगे माउस से, माउस से राइट क्लिक करेंगे, सबसे पहले ऑप्शन है व्यू। अब व्यू का काम क्या दोस्तों, ये है दोस्तों आइकन से रिलेटेड, मतलब इस आइकन से रिलेटेड जो आपको दिखाई दे रही है अभी आइकन, जैसे कि है ये सारे चीज़ आपको बोल रहे थे इमेज फाइल फोल्डर को आइकन बोला जाता है। इस आइकन को अगर बड़ा आप करना चाहते हैं तो लार्ज आइकन पे क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होगा, आपके वॉलपेपर ये सभी आइकन क्या है, ये बड़ा हो गया। अगर दोस्तों फिर से राइट क्लिक करके व्यू में जाकर अगर स्मॉल करेंगे हम यहाँ से तो स्मॉल मतलब छोटा हो जाएगा। सही, बहुत सारे इमेज आइकन है जो छोटे देखिए आपको डिस्प्ले पे हो गए। और यहाँ से हम मीडियम में रखेंगे, यहाँ से मीडियम में क्लिक करें तो मीडियम में आ जाएगा। फिर राइट क्लिक करके व्यू में जाएंगे और यहाँ से देखिए दोस्तों क्या है कि ऑटो अरेंज आइकन, मतलब आइकन खुद ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो। देखिए यहाँ पे क्लिक करें तो देखिए पहले आइकन खुद ऑटोमेटिक सेट होगी। अगर इसको हम जहाँ तहाँ लगाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ से अगर यहाँ ड्रैग करेंगे कि बीच में हमको लाना रिसाइकिल बिन को तो नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आपको फिर से क्या करना है कि ये वाले अरेंज को हटाना होगा। यहाँ से टिक को हटा देंगे। अब इसको हम देखिए यहाँ पे लाएंगे तो चले आएगा रिसाइकिल बिन। अब जहाँ रखना चाहते हैं डिस्प्ले पे वहाँ पर इसको क्लिक करके उठा के आप रख सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों व्यू के अंदर align, align icon to grid. देखिए इस पर क्लिक करते हैं तो क्या होता है, देखिए कुछ दिख आपको प्रभाव नहीं पड़ा दोस्तों। नेक्स्ट हम करते हैं यहाँ पे शो डेस्कटॉप आइकन। अगर दोस्तों इस सारे आइकन को आपको हाइड करना है, डेस्कटॉप पे नहीं दिखाना है, तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे शो डेस्कटॉप आइकन पे एक बार क्लिक करेंगे तो देखिए पूरे क्या होगा, आपका आइकन डेस्कटॉप से गायब हो गया। आपको कुछ भी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा, आप कुछ भी नहीं खोल सकते हैं दोस्तों। सिर्फ ये पूरे वॉलपेपर आपको दिखाई देगी, वॉलपेपर पर कुछ भी दिखाई नहीं देगी। तो दोस्तों फिर से लाना है वापस तो माउस के राइट क्लिक करेंगे, इसके बाद व्यू में जाएंगे, इसके बाद सबसे last option show desktop icon पर फिर एक बार टिक कर देंगे तो पूरे वापस चले आएगी। नेक्स्ट है दोस्तों सॉर्ट बाय। सॉर्ट बाय का मतलब है दोस्तों जो भी आइकन है उसको आप नेम बाय अरेंज करना चाहते हैं तो नेम बाय अरेंज कर सकते हैं, साइज के अरेंज कर सकते हैं, आइटम टाइप से, डेट एंड टाइप से। चलिए हम नेम से करें तो नेम पे क्लिक करेंगे तो देखिए नाम से सारे फाइल क्या हो गया, अरेंज हो गया नाम बाई से। अब इसके बाद हम अगर साइज़ से करेंगे तो साइज़ से हो जाएगा रिलेटेड। देखिए सारा आइकन मतलब चेंज हो रहा है। यहाँ से अगर आइटम टाइप से करेंगे तो देखिए आइटम टाइप से रिलेटेड सभी सेट हो गए, मतलब ऑटोमेटिक खुद से एडजस्ट हो जाता है आइकन। नेक्स्ट है दोस्तों रिफ्रेश। दोस्तों रिफ्रेश किस लिए करते हैं दोस्तों, जब भी आप कंप्यूटर ओपन करते हैं या लैपटॉप को खोलते हैं तो कुछ ऐसे प्रोग्राम होते हैं जिसको लोड होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए हम लोग रिफ्रेश करेंगे ताकि वो जल्दी से प्रोग्राम क्या हुआ रनिंग करने लगे, लोड हो जाए, इसलिए दोस्तों हम लोग रिफ्रेश करते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों पेस्ट और कॉपी तो आपको बता ही दिए हैं, न्यू से आपको न्यू फोल्डर बता दिए हैं सिखाने के लिए। और यहाँ से पर्सनलाइज से क्या होगा दोस्तों, आपको वॉलपेपर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, नया नया वॉलपेपर आप अलग अलग तरीके से जो भी चाहते हैं। और डिस्प्ले सेटिंग से आप डिस्प्ले में ब्राइटनेस डिस्प्ले का बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ये सारे चीज़ दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सिखाएं, इतना प्रैक्टिस कीजिए।